omshanti. दादी जी के पुण्य स्मृति दिवस पर विशेष दादी जी को भोग लगा, जिसमें विशेष दादी ने हम ब्राह्मणों के लिए दो शब्दों की सौगात दी। दादी कहती, दो शब्दों की सौगात सदा साथ रखना। संदेशी जी कहती, आज आप सबकी याद प्यार लेते हुए मैं वतन में पहुंची तो क्या देखा कि जैसे सदा के सदस्य बाबा खड़े हुए मुस्कुरा रहे थे और आओ बच्ची आओ बच्ची, विश्व के आधारमूर्त उद्धारमूर्त बच्चे आओ, ऐसे कहते बाबा नैनों की दृष्टि से बुला रहे थे और मैं भी उसी मुस्कुराहट को देखते, नैनों की रूहानियत को देखते हुए बाबा के सम्मुख पहुंच गई। जैसे ही मैं बाबा के सम्मुख पहुंची तो बाबा ने कहा, बच्ची तुम आज क्या लाई हो? मैंने कहा, बाबा मैं तो याद प्यार और भोग लाई हूं। जैसे ही मैंने कहा मैं याद प्यार और भोग लाई हूं, तो यह कहते ही प्यार और याद की भिन्न भिन्न प्रकार की अनेक मालाएं बाबा के गले में पड़ती गईं। मैं यह दृश्य देखती रही और बाबा भी मुस्कुरा रहा था। हमने कहा, बाबा हमसे भी पहले आपके पास याद प्यार की मालाएं पहुंच गई। बाबा ने कहा, यह बच्चों की याद प्यार कोई साधारण बात नहीं है, क्योंकि जब भी कोई बच्चे दिल से बाबा को याद प्यार भेजते हैं तो उस वृत्ति से वायुमंडल में किरणें फैलती हैं, सारे विश्व को सकाश मिल जाती है। बाबा तो उसे दिल में समा देता है। इसलिए बाबा के दिल तख्त पर मालाएं पड़ रही हैं। फिर यह सीन पूरी हो गई। फिर बाबा ने कहा, चलो बच्ची चलें। फिर हम बाबा की गद्दी पर जाकर बाबा के साथ बैठे। बाबा ऐसे बैठा था जैसे विष्णु की तरह बाबा बैठता था।
ऐसे हम भी बाबा के साथ जाकर बैठ गई। तो बाबा ने कहा कि बच्ची, madhuban वाले तो आजकल डबल याद में रहते हैं, बाबा को तो याद करते हैं, लेकिन बाबा के साथ दादी को भी याद करते हैं। तो मैंने कहा, बाबा दादी को इमर्ज करो ना। तो कहा, दादी तो कई बार वतन में चक्कर लगाने आती है, वह तो ऐसे कहती है जैसे मैं इस कमरे से उस कमरे में जाऊं, ऐसे सूक्ष्म वतन मेरा एक कमरा है। मैंने कहा, बाबा दादी को अभी तो बुलाओ ना। तो बाबा ने ऐसे किया और दादी इमर्ज हो गई। मैं बाबा के एक तरफ थी, दादी दूसरे तरफ बैठ गई। तो दादी ने कहा, मैं तो वतन में आती रहती हूँ, आप तो कहती हो बाबा बुलाएगा तो मैं आऊंगी, लेकिन मैं तो आपे ही आ जाती हूँ, मेरा तो घर है। फिर बाबा ने कहा, बच्ची अभी पार्ट बजाने के लिए गई है, कर्मों के हिसाब से, कर्म संबंध के हिसाब से नहीं गई, लेकिन सेवा के संबंध से गई है। यह सेवा के संबंध का जन्म बहुत न्यारा होता है। मैंने कहा, बाबा वह न्यारापन क्या क्या होता है, कुछ सुनाओ ना। तो बाबा ने कहा, अभी नहीं सुनाऊंगा, जब जन्म ले लेगी फिर सुनाऊंगा। इस जन्म में और जो साधारण जन्म होते हैं उसमें अंतर क्या है, वह राज फिर सुनाऊंगा। मैंने कहा, बाबा थोड़ा इशारा तो दे दो। तो दादी ने कहा, बाबा सुना दो ना। तो बाबा ने कहा, यह बहुत राज है, मैं समय प्रति समय सुनाता रहूंगा। ऐसे कहने के बाद बाबा ने कहा, दादी आपको मालूम है कि आपके स्वागत के लिए आज वतन में कौन आए हैं? दादी मुस्कुरा रही थी। बाबा ने कहा, दिखाऊं कौन आए हैं? बाबा ने ऐसे आंखों का इशारा किया तो आठ छोटे छोटे फरिश्ते अर्ध चंद्रमा के रूप में इमर्ज हो गए और दादी को बाहों में उठा के अपने बीच में खड़ा किया।
फिर दादी ने मेरे को भी हाथ से उठाकर खड़ा किया, तो हम दो सामने थे और आठ फरिश्ते अर्ध चंद्रमा में खड़े दृष्टि दे रहे थे। फिर दादी ने कहा, बाबा आप भी आ जाओ ना। बीच में बाबा आ गया। फिर फरिश्तों ने बहुत अच्छी डांस की। वह डांस इशारों वाली थी। इशारों से उनकी भाषा जैसे समझ में आ रही थी, ऐसे उन्होंने डांस की। फिर हम तीनों को गद्दी पर बिठा दिया और फरिश्ते गायब हो गए। उसके बाद दादी को बाबा ने कहा, दादी आपको सभी बहुत याद करते हैं। दादी ने कहा, याद तो मेरे पास भी पहुंचती है, लेकिन मेरा जो संकल्प है ना, वह अभी इन्हों को पूरा करना है। बाबा ने कहा, तुम क्या चाहती हो? दादी ने कहा, जैसे बाबा आप मुझे सर्टिफिकेट देते हो कि मैंने शुरू से लेकर सबको सम्मान दिया और उसके रिटर्न में सबकी दुआएं ली। शुरू से मैंने प्रैक्टिकल में यह पार्ट पक्का किया, तो मैं यही चाहती हूं कि हर एक छोटे बड़े को सम्मान देते, उन्हों से दुआएं लेवें। बस सबको सम्मान देना है, दुआएं लेनी है, यही मेरा लक्ष्य रहा है। madhuban वालों का मेरे से प्यार है, उस प्यार की सौगात मेरे को यही चाहिए। मुझे यह दिल की गिफ्ट हर एक madhuban वाला देवे, तब मैं कहूंगी कि हाँ मेरे को याद किया। बाबा ने भी कहा कि बच्ची बच्ची की यही एक आस है। उसके बाद दादी जानकी, सभी दादियां, मुन्नी बहन, मोहिनी बहन, ईसु बहन सभी वतन में इमर्ज हुए। बाबा गद्दी पर ही बैठा था, तो हमको दादी जानकी को और दादी को तीनों को साथ में बिठाया। मुन्नी, मोहिनी और ईसु बहन पीछे खड़े थे और जो चार दादियां थीं, शांता मणि दादी, मनोहर दादी, रतन मोहिनी दादी और परदादी, वह चारों ही सामने थी। दादी ने कहा, देखो हमारी कितनी प्यारी सखियां हैं। यह सीन बड़ी अच्छी प्यारी लग रही थी।
दादी जानकी दादी को और हमको कह रही थी कि क्या अभी आप समझती हो कि हम त्रिमूर्ति से दो हो गई? हमने कहा नहीं दादी, हम तो त्रिमूर्ति हैं। तो दादी ने कहा कि हम आप दोनों को बहुत प्यार करती हूं, आप दोनों साकार में मेरा ही रूप बनके सेवा के निमित्त बनी हो। दादी जानकी को और सभी दादियों को जो सभी सामने बैठी थी, दादी ने सबके माथे पर ऐसे हाथ रखा और कहा, आप हमारे साथी साकार रूप में सेवाधारी हैं और मैं आपके साथ अव्यक्त रूप में सेवा करूंगी, हमको कभी भी मिस नहीं करना। फिर इन तीनों को मोहिनी बहन, मुन्नी बहन और ईसु दादी, दादी ने अपनी बाहों में लिया और तीनों को ऐसे मिलाया। बाबा यह देख देख कर बहुत खुश हो रहे थे। फिर यह सीन पूरी हो गई, सब मर्ज हो गए। इसके बाद मैंने कहा कि दादी, जब आप अव्यक्त हुई तो आपने सबसे अच्छा अनुभव कौन सा किया? दादी ने कहा, मेरा सबसे बढ़िया अनुभव लास्ट में शरीर छोड़ने के समय का था। मैंने कहा, दादी वह तो सभी सुनने के इच्छुक होंगे। दादी ने कहा, मेरी बहुत काल से यही इच्छा थी कि मैं कर्मातीत अवस्था को प्राप्त करूं। कर्मातीत अवस्था का अनुभव मुझे जरूर करना है। लास्ट के टाइम मुझे अंदर पता पड़ता था मैं जाने वाली हूं, बोल नहीं सकती थी, अंदर मुझे सब स्मृति थी। उस समय दो चीजों का मुझे बहुत अच्छा अनुभव हो रहा था। एक तो नष्टोमोहा स्थिति क्या होती है, कोई भी चीज कोई भी बात मुझे याद नहीं थी। मैंने देखा पूरा आधा घंटा मैं बिल्कुल कर्मातीत नष्टोमोहा स्थिति में थी। जीवन में रहते जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव कर रही थी। मैं अपने शरीर को, दादियों को, सभी अन्य भाई बहनों को साक्षी होकर शरीर से अलग होकर देख रही थी। मैंने देखा मेरा मोह किसमें भी नहीं गया, मेरे अंदर कोई भी आकर्षण नहीं थी।
अंत समय में शरीर की जो फीलिंग थी उससे भी मैं बिल्कुल न्यारी हो गई। वह बहुत अच्छा अनुभव था। दादी ने कहा, मैं यह अनुभव इसलिए सुना रही हूं कि आप सभी भी ऐसा ही पुरुषार्थ करो जो ऐसे कर्मातीत स्थिति के अनुभव में ही शरीर छूटे। फिर दादी ने कहा कि बारह दिन तक बाबा ने मुझे वतन में रखा, उसमें भी मैंने जीवन मुक्त स्टेज क्या होती है उसका अनुभव किया। वतन में madhuban वगैरह सब मुझे याद था, लेकिन याद होते भी जीवन मुक्त स्थिति में बहुत न्यारी और प्यारी अवस्था थी। अभी बाबा ने मुझे शरीर में भेजा है, लेकिन मैं उस भान से न्यारी हूं। बाबा इसका राज आपको बाद में सुनाएगा, लेकिन मेरा जन्म न्यारा है। इसके बाद दादी ने madhuban के विशेष भाइयों को भी याद किया, जो भी पुराने पुराने दादी के कनेक्शन में आने वाले डिपार्टमेंट्स के हेड्स हैं, सभी को दादी ने याद किया। वह तीस पैंतीस मिनट के करीब थे। दादी ने उन्हों को इमर्ज किया। यह तीन भाई भी थे और उनके साथ यह सब थे। इन सबको इमर्ज करके दादी ने कहा, मैं सिर्फ दो शब्द आपको कहती हूं, यह हमारे दो शब्द कोई भी सेवा शुरू करते याद करना, फिर काम शुरू करना। सभी कहने लगे, दादी जो आप कहेंगी हम जरूर करेंगे। सभी बहुत उल्लास में थे। दादी ने दो शब्द सुनाए, एकानोमी और इकोनॉमी, एक नोमी और एकानोमी, और कहा कि यह दो शब्द मेरे सदा साथ याद करके कोई भी कार्य शुरू करना। दादी ने दो विशेष शब्द सुनाए, एक नोमी और इकोनॉमी, और कहा कि यह दो शब्द मेरे सदा याद करके कोई भी कार्य शुरू करना। मैंने पूछा, दादी इन्होंने यह किया या नहीं किया आपको पता पड़ेगा? तो दादी ने कहा, मैं तो बाबा के पास वतन में आती रहती हूं और वतन में सब सेकंड में इमर्ज हो जाता है।
बटन भी नहीं दबाना पड़ता। मैं यह रिजल्ट देखकर बताऊंगी। बाबा भी हमारी यह रूह रुझान सुनकर साक्षी होकर मुस्कुरा रहा था। फिर मैंने कहा, बाबा आज दादी को पूरा एक मास हो गया, आज मैं आपके लिए और दादी के लिए विशेष भोग लेकर आई हूं। फिर मैंने दोनों के सामने भोग रखा। दादी ने सबको इमर्ज किया और कहा, अभी मैं अपने हाथ से सभी को भोग खिलाऊंगी। फिर दादी ने सभी को अपने हाथ से गिट्टी खिलाई। सभी madhuban वालों को भी इमर्ज करके कहा, सभी मुंह खोलो, मुंह खोलो। ऐसे कहते सबको अपने हाथ से भोग खिलाया और कहा कि मेरी एक एक को नाम ले लेके याद प्यार देना और मेरी यह दो शब्द की सौगात सबको देना। ऐसे याद लेते मैं साकार वतन में आ गई। अच्छा, ये विशेष भोग संदेश दादी जी के अव्यक्त होने के एक मास बाद लगा, जिसमें दादी ने विशेष दो शब्दों का अटेंशन खिंचवाया। दादी के दो शब्दों की सौगात सदा साथ रखना, एक नौमी और एकानौमी। कोई भी कर्म करते ये दो शब्द सदा स्मृति में रखना है। और जिस प्रकार दादी ने सबको सम्मान दिया और दुआएं प्राप्त की, ऐसे ही दादी के समान सबको सम्मान देना है, चाहे छोटा हो बड़ा हो, अपकारी हो ग्लानि करने वाला हो, हर एक को सम्मान देते हुए दुआएं प्राप्त करनी है। जैसे दादी ने अंतिम कर्मातीत अवस्था को प्राप्त किया, जीवन में रहते जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव किया, ऐसे ही दादी की आस है कि हम सब भाई बहन भी अंतिम कर्मातीत अवस्था को प्राप्त करें। अच्छा, ऐसे ही और विशेष भोग संदेशों के लिए बाबा के चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा बीके भाई बहनों तक शेयर करने की सेवा जरूर करें। omshanti.